Hello viewers, आइए आज मैं आपको नई तरीके के पराठे बनाने सिखाती हूँ। पनीर के पराठे बनाते हैं। देखिए, थोड़ा सा आटा ले लेना है। आटे में हमको थोड़ा सा सादा नमक डाल लेना है। हल्का सा नमक डालिएगा क्योंकि हम, हमने बैटर में भी नमक डालना होगा आगे ना। आटे को अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से गूंथ लेना है। ये देखिए, इस तरीके से आटे में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से गूंथ लिया है मैंने। ये देखिए, आटा को 10 मिनट को रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। आइए चलते हैं पनीर की तरफ। ये देखिए, चार आड़ी मैंने प्याज लिए है। ये देखिए, पनीर मैंने घर पे ही बनाई है। मक्खन निकालने के बाद में जो बचता है उसका मठा मैंने उसका ही पनीर बनाया है। इसकी वीडियो भी मैं जल्द ही अपलोड करूँगी आप लोगों के लिए। देखिए, चार प्याज, तीन हरी मिर्च लेके मैंने अच्छे से इसको कट कर लिया है। ये देखिए, धनिया पत्ती हल्के से छोटी छोटी काट काट के मैंने डाली है। धनिया हमने अपने किचन गार्डन से ही ली थी। ये देखिए, प्याज को महीन महीन कट करके इस तरीके से रख लेना है। ये देखिए, अपने किचन गार्डन की वीडियो भी मैं जल्दी अपलोड करूँगी। ये देखिए, इस तरीके से महीन महीन कट करके प्याज को रख लेना है। बाकी धनिया को हल्का हल्का कट ले, काट करके रख लेना है। ये देखिए, आइए अब हम इसका बैटर तैयार करते हैं। ये देखिए, मैंने पनीर को अच्छे से मैश कर लिया है। ये देखिए, पनीर घर का बनाया हुआ है ना, तो इसलिए ज़्यादा सॉफ्ट है। देखिए कितने अच्छे तरीके से मैश हो रहा है। बाकी जितना हमने प्याज कट किया था सारा ही प्याज हमको डाल देना है, क्योंकि प्याज पराठा, पनीर पराठे में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये देखिए, हरा धनिया डाल दीजिए, हरी मिर्च मैं अभी नहीं डालूँगी। ये देखिए, क्योंकि देखिए बेट, बैटर कितना अच्छे से तैयार हुआ है। इसमें हल्का सा हमने ज़ीरा डालना है एक चम्मच, हल्का सा हमने सादा नमक डालना है। नमक कम ही रखिएगा क्योंकि हमने आटे में नमक अच्छे से डाला है। ज़्यादा डाल देंगे तो नमक ज़्यादा हो जाएगा, पराठे खाने में टेस्टी नहीं देंगे। ये देखिए, आटे की एक लोई लीजिए, लोई को गोल गोल इस तरीके से कर लीजिएगा। ये देखिए, एक मेड़ा लिया है हमने आटे का, इसको गोल गोल अच्छे गोल गोल इस तरीके से कर लेना है इसमें, जिससे कि अच्छे से इसमें बैटर भर जाए हमारा। ये देखिए, अब हमने बैटर को इसमें अच्छे से दाब दाब के भरना है। ये देखिए, जितने अच्छे से हम इसमें बैटर भरेंगे उतना ही पराठा हमारा टेस्टी टेस्ट लगेगा, उसमें खाने में टेस्टी लगेगा। ये देखिए, अच्छे से हमने बंद कर देना है इसको, जिससे हमारा पराठा ना खुले। पराठा खुल जाएगा तो सारा बैटर उसका निकल जाएगा। ये देखिए, अच्छे से हल्के हाथों से हमने पराठे को बेल लेना है। देखिए, हाँ, बहुत हल्के हल्के हाथों से मैं इसको बेल रही हूँ, क्योंकि इसमें प्याज पड़ा है ना, तो पराठा हमारा बहुत जल्दी फट जाएगा।
प्याज पानी छोड़ता है तो इसलिए पराठा हमारा जल्दी फटने का डर रहता है। ये देखिए हल्की सी आंच पर धीरे धीरे हल्के हल्के हमने इसको सेंकना है। चाहे ऑयल लगाइए या देसी घी, ये आपकी चॉइस है। ये देखिए हल्के हल्की आंच पर इसको हमने सेंक लेना है। देखिए पराठे हमने सेंक लिया है, कितना अच्छा लग रहा है। देखिए पराठे हमारे रेडी हैं। अच्छे लगे तो कमेंट करिएगा। Okay viewers, thank you.